Hello friends, welcome to Indian GS. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं खोरठा के नाटक एवं उसके लेखक के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो खोरठा जो language paper 2 होता है उन सभी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। खोरठा नाटक एवं लेखक, जो लेखक हैं, जो लिखे हैं खोरठा नाटक, उन सभी के बारे में जानते हैं। पहला है उद्भासल कर्ण। ये एक खोरठा नाटक है और इसको किसने लिखा है? तो इसको लिखा है श्रीनिवास पानूरी जी ने लिखा है उद्भासल कर्ण को। अगला देखते हैं चाबी काठी, इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है श्रीनिवास पानूरी जी ने ही लिखा है चाबी काठी को भी। अब अगला देखते हैं डाह, डाह को लिखा है सुकुमार जी ने लिखा है डाह। अब आगे देखें मेका मेकी ना मेट माट, इसको किसने लिखा है? ये लिखा है ए के झा जी ने लिखा है मेका मेकी ना मेट माट। ये एक खोरठा नाटक है। अब अगला देखते हैं अजगर को किसने लिखा है? विश्वनाथ दसौंधी राज ने लिखा है अजगर को। आगे देखते हैं प्रायश्चित को किसने लिखा है? ये लिखा है मनपूरन गोस्वामी जी ने लिखा है प्रायश्चित को। अब अगला देखते हैं चंदूलाल चौकीदार को किसने लिखा है? ये लिखा है महेंद्र प्रबुद्ध ने लिखे हैं चंदूलाल चौकीदार। आगू जन्मे, ये एक एकांकी टाइप का है और इसको किसने लिखा है? गिरधारी गोस्वामी, जिसको आकाश खूंटी भी बोला जाता है, ये लिखे हैं आगू जन्मे। जोंक, जो कि एक एकांकी है, इसको भी लिखा है महेंद्र नाथ गोस्वामी, जिसको सुधाकर भी बोला जाता है, ये लिखे हैं जोंक। अब अगला देखते हैं बेचारा मास्टर, इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है इम्तियाज गदर ने लिखा है बेचारा मास्टर। तो दोस्तों ये था खोरठा लैंग्वेज के नाटक और उनसे उनके लेखकों के बारे में। खोरठा लैंग्वेज पेपर काफ़ी छोटा है तो इसीलिए इसमें ज़्यादा नहीं रहते हैं, इतना ही याद करना होता है और इसी से एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो thank you दोस्तों for watching this video. Video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और जो लोग नए हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे। मैं इस चैनल में झारखंड से रिलेटेड वीडियोज़ और खोरठा और जीएस ये सब भी पढ़ाता हूँ। तो thank you दोस्तों।